Hello students, good morning. Students, आप लोगों ने चैप्टर नंबर एट तक सारा काम फिनिश कर दिया होगा। Now we will study about chapter number nine. Today we will start from chapter number nine. So what is the name of chapter number nine? It's raining. क्या नाम है चैप्टर नंबर नाइन का? It's raining. चलो अभी हम it's raining की एक स्टोरी है वो हम देखने वाले हैं। तो अपू एट बनाना, स्टोरी का नाम क्या है? अपू एट बनानास। अपू ने बनाना खाए थे। तो देखो here is elephant, तो एलिफेंट का नेम क्या है? Apu. Apu likes bananas very much. Apu को क्या पसंद है? Bananas. He pluck and eats bananas from the trees every day. Apu क्या करता है? रोज बनाना ट्री है, बनाना ट्री के ऊपर से वो बनानास को प्लक करता है, मीन्स की तोड़ता है और फिर वो सारे बनानास खाता है। One day he saw that the banana tree were drooping. एक दिन उसने क्या देखा कि जो बनाना ट्री है वो ड्रूपिंग मीन्स की सूख रहा है, मुरझुरा मुरझरा रहा है। It had not rain for a long time. बहुत सारे टाइम से बारिश नहीं आ रही थी, लंबे वक्त से। It must get water in my trunk said Apu. Apu ने क्या कहा कि मैं अपनी जो ट्रंक है उसमें वाटर ला के तुम्हें दूंगा। He started walking towards the river. फिर अपू कहाँ कौन सी ओर चलने लगा? रिवर की तरफ चलने लगा। Apu drank water till he was happy. जब जब तक वो खुश नहीं हुआ तब तक उसने तब तक पानी पिया। He bathed his body with his trunk. उसने अपनी बॉडी को नहलाया, उसके ट्रंक में उसने पानी भरा और फिर उसने अपनी बॉडी को क्या किया? उसने पूरा बाथिंग किया। He bathed his body with his trunk. उसकी जो ट्रंक है उससे उसने पूरी बॉडी से बॉडी को क्या किया? नहलाया। देखो यहाँ पर अपू बाथिंग कर रहा है, यहाँ पर ट्रंक है उसमें उसने क्या किया है, ये देखो वाटर पूरा ट्रंक के अंदर भरा और फिर वो अपनी बॉडी के ऊपर डाल रहा है for bathing. Then he carried water in his trunk and pour it on the banana tree. फिर उसने क्या किया, अपनी जो ट्रंक है उसमें पानी भरा और फिर कहाँ पर डाला? बनाना ट्रीज के ऊपर। देखो यहाँ पर बनाना ट्रीज है, पिक्चर में आप लोग अच्छे से देखते, देख सकते हैं। Look at here, this is trees of banana. और बनाना ट्री के ऊपर अपन ने क्या किया? वाटर को पोर किया, मीन्स की वाटर को डाला। देखो उसकी ट्रंक में से उसने पूरा पानी बनाना ट्री के ऊपर डाला। As soon as the banana trees got water they came alive. फिर बनाना ट्री को क्या पानी मिला तो वो क्या हो गए? वापस जिंदा हो गए। Apu said from now on I will get water for you every day. Apu ने क्या किया? अब से मैं तुम्हारे लिए रोज़ पानी लेकर आऊँगा। After all you also give me ripe and tasty bananas. After all तुम मुझे क्या देते हो? पके हुए केले। और कैसे है केले? टेस्टी है, बहुत ही स्वादिष्ट है। After all you also give me ripe and tasty bananas. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर Apu and banana story finish हो रही है। Now we will see about question answer. अभी हम क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। See on next page. What will happen if the banana trees do not get water? क्या होगा अगर बनाना ट्री को पानी नहीं डालेंगे तो? स्टूडेंट्स आप लोगों को भी टेक्स्ट बुक में सारे क्वेश्चन आंसर्स फिलअप करने हैं। If the banana trees do not get water they droop, dry up and their leaves fall off. अगर बनाना ट्री को हम पानी नहीं देंगे तो वो सूख जाएगा, उसके जो वो जो ट्री है वो क्या होगा? सूख जाएगा, मुरझा जाएगा and their leaves fall off. उसके जो लीव्स है वो नीचे गिरने लगेंगे, leaves fall off. Question number two, where do the plants get water which grow around your house? आप जो आपके अराउंड में जो ट्रीज है उन्हें पानी कहाँ से मिलता है? आपके हाउस के आजू बाजू में जो वाटर सॉरी प्लांट्स हैं उन्हें plants growing around my house get water mostly from rain. कहाँ से मिलता है उन्हें पानी? सबसे ज़्यादा पानी मोस्टली फ्रॉम रेन, ज़्यादातर पानी उन्हें बारिश से मिलता है। We water some small bushes, और छोटे छोटे जो बुशेस होते हैं, छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं, उन्हें हम पानी डालते हैं। Large trees get water from the soil, और जो बड़े बड़े ट्रीज होते हैं, बड़े बड़े पेड़ होते हैं, वो कहाँ से पानी उन्हें मिलता है? तो फ्रॉम the soil, मिट्टी के अंदर से, ज़मीन के अंदर से। With the help of their root, कि, किसकी मदद से उन्हें पानी मिलता है? तो with the help of their roots. वो ज़मीन में से पानी किसकी मदद से ले सकते हैं? तो जो रूट्स होते हैं उनकी मदद से उन्हें ज़मीन में से पानी मिलता है।
Then next question is, have you seen animals drinking water? Where? क्या आपने एनिमल्स को पानी पीते हुए देखा है? अगर देखा है तो कहाँ पर देखा है? Yes, I have seen animals drinking water from a lake, a river and a water through. तो एनिमल्स कहाँ से पानी पीते हैं? या तो लेक से पानी पीते हैं या फिर रिवर से पानी पीते हैं, या फिर हम उन्हें अगर पानी देंगे तो वो वहाँ से पानी पी सकेंगे। Then next question is, have you ever given water to any animals? If yes, how does the animals drinks water? क्या आपने कभी कोई एनिमल को पानी दिया है? अगर यस तो एनिमल्स कैसे पानी पीते हैं? Answer is yes, I have given water to my pet cow. हम किसे प-, यहाँ पर आंसर क्या है कि यस, मैं मेरा जो पेट काउ है, मेरी जो पेट काउ है मीन्स की जो पालतू हमारी गाय है उसे हम पा-, मैं पानी देता हूँ। It drinks water with its mouth. वो किससे पानी पीती है काउ? अपने माउथ से पानी पीती है, मीन्स कि अपने मुंह से पानी पीती है। You read in the story that Apu water the banana trees. आपने स्टोरी में देखा कि अपू ने किसे पानी दिया? बनाना ट्रीज को पानी दिया। Then where do other plants get water from? तो फिर बाकी सारे जो प्लांट्स है वो, वो उन्हें पानी कैसे मिलता होगा? Plants mostly get water from rain. When it rains, plants seem to get a new look. आपने देखा होगा जब भी रेन मीन्स की बारिश आती है तो सारे जितने भी पेड़ पौधे हैं हमारे आसपास में या तो फिर कहीं पर जो प्लांट्स उगे हुए होते हैं वो सारे प्लांट्स को पानी अपने आप मिल जाता है। और जब भी रेन, जब भी बारिश होती है तभी हम देखते हैं कि प्लांट्स का लुक एकदम अलग हो जाता है। They look very beautiful and green. Let us read a poem and recite. तो अभी नेक्स्ट पेज पर पेज नंबर 61 में एक पोयम दी गई है, तो वो पोयम हम देखेंगे और उसे रिसाइट करेंगे। So what is the name of the poem? The name of the poem is Clouds. यहाँ पर देखो, आप देख सकते हो पोयम का नेम क्या दिया है, क्लाउड्स। देखो यहाँ पर बॉक्स में C L O U D S clouds. So look at here, white and black, the clouds arrive in a magic pack. Clouds का कलर कौन सा है? वाइट एंड ब्लैक, सफ़ेद और काला। जब भी क्लाउड्स आते हैं तो वो क्या लेकर आते हैं? Arrives in a magic pack.
Dogs, deers, elephant, horse. Sometime they look like deers by running here and there. तो आपने क्लाउड्स को देखे हो, देखा होगा। तो क्लाउड्स कैसे होते हैं? Clouds are different in shape. उनका शेप कैसा होता है? डिफरेंट डिफरेंट होता है। समटाइम्स वो डॉग्स की तरह दिखते हैं, sometimes they are look like a deers, elephant, horse, और sometimes they look like a deer. कभी कभी वो डियर्स की तरह भी दिखते हैं। By running here and there. और वो क्या करते हैं? कभी यहाँ तो कभी वहाँ दौड़ते रहते हैं। The clouds arrive in a magic pack. In moments they come, in moments they go. कभी कभी पल भर में वो आ जाते हैं और पल भर में वो चले भी जाते हैं। Sometimes not seen for months, sometimes they freeze. और कभी कभी तो महीने तक वो दिखते ही नहीं है, बहुत सारे महीने तक। और कभी कभी वो क्या हो जाते हैं? फ्रीज हो जाते हैं, मीन्स कि जम जाते हैं, वो जाते ही नहीं है। And for weeks they stay. और फिर वो हफ्ते भर तक जाते नहीं है, वहाँ पर ठहर जाते हैं। स्टे मीन्स रुक जाना। And for weeks they stay. The clouds arrive in a magic pack. Sometimes they roar, sometimes they pour. कभी कभी वो क्या है? गरजते हैं। रोर मीन्स गरजना। समटाइम्स they पोर. और कभी कभी क्या होता है? वो बरस जाते हैं। कभी कभी गरजते हैं और कभी कभी बरस जाते हैं। Sometimes they thunders spreading the colours. और कभी कभी क्या होती है? बिजली होती है ना, कड़ाके होते हैं। स्प्रेडिंग the colours. फिर क्या होता है? कलर स्प्रेड होते हैं। In a rainbow of wonder. और कैसा फिर क्या हो जाता है? कलर स्प्रेड होते हैं तो हमें स्काई में मीन्स कि आकाश में क्या दिखता है? हम आकाश में क्या देख सकते हैं? We will so see a rainbow. हम क्या देख सकते हैं? रेनबो देख सकते हैं। And sometimes they hail, then trees shed the leaves. और कभी कभी क्या होता है? Sometimes they hail, then tree shed the leaves. और जो ट्री के जो लीव्स होते हैं वो गिरने लगते हैं। The clouds arrive in a magic pack, white and black. तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को यहाँ तक ये वाली पोयम समझ में आ गई होगी। हमारी पोयम यहाँ पर फिनिश हो रही है। तो हम next next part next video में देखेंगे। Thank you students.